बाबा साब की मेहद डेकार गई बाबा साब ने एक किताब लिखी थी एनिलेशन ओफ कास्ट जातियों का बिनास जिन जारतियों का जड़ से बिनास खतमें बन उन्होंने अपने जीते जीत जातियों का बिनास भी किया और जिनको हम 6743 जातियां बोलते हैं वो सारे ही बैकवर्ड में आते थे उस समय तक जब तक SC नहीं बना था ST नहीं बना था और BC से OBC नहीं बना था तो सारे क्या थे? बैकवर्ड कार्ट BC बना करके थे इस बैकवर्ड के तीन हिस्से उन्होंने किये उन्होंने क्या किये? वो तो सारे बैकवर्ड ले फाइट कर रहे थे मगर जिन लोगों से उन्होंने अधिकार मांगे बैकवर्ड हों के सारे उन लोगो ने backward के सारे अधिकार ना दे के उनको कहा कि जो ज़्यादा पिष्णे हैं ज़्यादा गरीम हैं ज़्यादा दवे पुछले हैं पहले उनको अधिकार दे दो फिर बाद में जो बचे हैं उनको दे दे के तो ऐसा माना गया कि जिनके पास कुछ नहीं है ना इज़्यत है ना जिनके पास पैसा है ना एजूकेशन है ना खेत है उनको पहले अधिकार दिया जाए उनकी लिष्ट बनी तो उनको सबसे जो लिष्ट बनी उसको कहते हैं सिडूल तो जो schedule बना, वो caste का schedule, तो वो सारे सारे schedule caste होगे, यानि कि सूची में आगे, सूची में सारे हैं, इध्यान रखना आप, backward के जितने भी लोग हैं, वो सब सूची में सारे ही schedule caste हैं, क्योंकि schedule हैं, उनका caste के साफ से, मर अलग-अलग है एक है schedule caste जो most backward हैं, यान जिपको ऐसी बोलते हैं, पुर्षे नाम क्या है S3Doodle cast Most Backward, एक है S3Doodle Tribe यानि उनका S3Doodle बना हुआ एक शिरूल ट्राइब आये और एक OVCIA और इस नाम से जाल लगे तो बावा साब ने उन सभी बैकवर्डों को जो 673 जातियां लगए होते थी उनको तीन बड़ी-बड़ी केटेगरी में जोड़के जातियां को खतम कर दिया उसके बाद आगे का सफर होना था, वो चले गे तो आगे का सफर लोगों ने पढ़ा समझा देखा तो वो बहुजन नाम से आगे बढ़ाया बहुजन से फिर मूल निवासी आया, मूल निवासी से फिर समण और ववन आ लगाया यानि कि समण वाला जो concept है फाइनल concept हो जो बुद्ध के समय था यानि समण यहां के जितने लोग थे उनको समण बोलते थे तो समण आने लगा मगर समण इससे पहले है के famous होता बहुजन, मूल निवासी और समण famous होता लोग फिर जात को खीच के लाने लगे यह ना समझ कुछ लोग ऐसे आए जो अपनी जात का नेता बनने में घमन महसुस करने लगे उनके दिमाग में पता नहीं किस ने भरा बावा साब अमवेटकर को तो उन्हें पढ़ा नहीं अगर पढ़ा होता तो वो कभी भी जाती की बात करते हैं बावा साब अमवेटकर का नाम लेते हैं उनका फोटो लगाते हैं और जाती की बात करते हैं एक बड़ी उर्टी बात है यानि जिस वक्ति ने अन्यले सर्म काष्ट किया जाती को खतम किया जाती का विरास किया यहां तक कि बुद्ध के अन्याई बने जो भारत के बुद्ध थे भारत के ही रहने वाले जो धंब थे भारत के धंब को अपनाया तो जात को उन्होंने जड़ से समाग किया और फिर जात को खीच के और जात की जो समझी कारत करता है या जो राज्मितिक कार्य करता है, वो जात की ही बात करने लगे. इस तरह से बावा साथ की सारी महनत पर पानी फिर दिया, उन लोगों ने जो जात को दुबारा से निकाल के लेकिए आयर उसका इस्तमाल कर रहे हैं. अगर जात से तरक्य मिलती होती, जात की कोई भी जात के ऊपर कारे करने से सामाजी की धार्मिक जाढे के कारे करने से अगर अक्षि होती होती तो बहुत पहले हो गही होती क्योंकि जात तो लगवग 304-405 Mater भारत के लोगों के बनाए और जात पेड़ा होता कि अगर इन तीनों का एक होगे बहुजन होता और भी ज्यादा फायदा होता कि अगर इन तीनों का बहुजन से मूलनिवासी होता और भी ज्यादा फायदा होता अगर मूलनिवासी से समढ सब्दा आता समढ मतलब बहुत प्राण लोग यही के भारत के इसलिए आप अगर थोड़ा भी बावा साब को जानते हैं तो इस जात के खेल को समझ ये धन्यवाले Team22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर Team22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंटरी कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंटर मैट्रिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें team 22 की किसी भी वीजियो का या सारी वीजियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखा कर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सबी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है, तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे, आप धम की सिवा में साहक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब देंगे, ये दोनों इंटर्चिन हैं यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद तम्मं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी तूतियं पी गुद्धं सरेनं गच्छामी तूतियं पी दम्मं सरेनं गच्छामी तूँथियं पी दम्मं सर्णं गच्छामी तूथियं पी सर्णं सर्णं गच्छामी दोगियं पी संदम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोगियं पी संदम सर्णं कच्छामी तरतियं पी संदम सर्णं कच्छामी